Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं ठीक हूँ। आज मेरे पास Collab आया था सफोला ब्रांड की तरफ से। तो यहाँ पर दो मेरे पास पैकेट मैंने रिसीव किए थे सफोला का oats. एक तो था चीज़ी मसाला वाला और एक था वेजेस मसाला। तो वेजी वाला तो हमने परचेज़ कर कर भी पहले खाया हुआ है, तो उसके फ्लेवर और टेस्ट के बारे में हम अच्छे से जानते ही थे। पर मेरी बेटी को बड़ा क्रेज़ हो रहा था कि चीज़ी वाला कैसा है, वो खा के देखना है। तो यहाँ पर तो मैं पैकेट जैसे ही ओपन करी तो मैं नीचे जा रही थी देने के लिए, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। और मुझे आज मैंने प्लान कर रखा था कि मुझे अपने फ्रिज की क्लीनिंग करनी है, और वो किस लिए करनी है, क्योंकि फ्रिज में अंदर की तरफ पानी लीक कर रहा था। तो यहाँ पर मैं पैकेट खोल के और थोड़ा सा निकाल के रखती थी और जाने का था, पाँच दस मिनट बाद मैं नीचे जाने वाली थी। तो मैंने सोचा कि आधा काम मैं बेटी के साथ मिलकर कर लेती हूँ, क्योंकि जब मैं फ्रिज की क्लीनिंग या कोई ऐसी चीज़ की क्लीनिंग करती हूँ तो मैं अपनी बेटी को इन्वॉल्व ज़रूर करती हूँ साथ में। तो यहाँ पर लगभग फ्रिज खाली कर दिया था, तो मैंने कहा तुम भी थोड़ा सा रेस्ट करो और मैं ज़रा थोड़ी देर नीचे बैठ के आती हूँ, थोड़ी बातें कर आती हूँ और ये दे के आ जाती हूँ। और इतने में आती हूँ, अगर तुम्हें भी खाने का मन है तो तुम बना लेना। तो इसका कोई ख़ास समस्या तो होती नहीं है कि ये बहुत भारी भरकम काम है कि बच्चे मैनेज नहीं कर सकते, बस पानी में बॉयल करना था और खा लेते हैं। तो फिर मैं वहाँ नीचे से मैं भी आ गई थी और हर्षिता ने थोड़ा सा बना लिया था, चीज़ी वाला ही बनाया था क्योंकि इसको हर चीज़ में चीज़ बहुत पसंद आता है। फिर मैं आकर यहाँ पर बैठ गई और मैंने कहा चलो अब खा लिया है थोड़ा सा, क्योंकि रात का टाइम था ये जब मैं काम करने लगी फ्रिज का, तो मैंने कहा कि चलो अब शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले ये पानी लीक होने की मैं आपको वजह बताऊँ। अंदर की तरफ पानी इसलिए लीक हो रहा था क्योंकि जो फ्रिज के पीछे वाला ये जो टैंक होता है ये फुल हो गया था और गंदगी देखिए इसमें कितनी ज़्यादा हो गई थी। लास्ट टाइम मैंने आपको एक वीडियो दिखाई थी जब मैंने अर्बन कंपनी से अपॉइंटमेंट बुक करी थी fridgecleaning करवाने की, बट जेन्युइनली मैंने आपको बताया था कि मुझे वो वाली क्लीनिंग पसंद नहीं आई उनकी की भी। हालांकि मैं अर्बन कंपनी से काफ़ी चीज़ों की क्लीनिंग करवाने के लिए बुलाती रहती हूँ उन्हें, पर अगर मैं फ्रिज वाला ही रिव्यू दूँ तो मुझे पसंद नहीं आया था। हाँ, एसी की मैं क्लीनिंग करवाती हूँ तो उसके लिए मैं फुल सेटिस्फाई हूँ। तो जब कुछ चीज़ों में मुझे, मैं अपने बारे में अगर आपसे शेयर करूँ तो मुझे ये पसंद है कि हमें नॉलेज हर चीज़ की होनी चाहिए कि रीज़न क्या होता है, किस वजह से हाँ गंदगी फैल जाती है या हमारी चीज़ें ख़राब होती है। मेरा फ्रिज अभी ये ज़्यादा पुराना नहीं है, दो से तीन साल पहले ही मैंने इसे परचेज़ किया था। और कोई भी चीज़ अगर हम ख़रीदते हैं बड़ा आइटम तो हमें उसकी क्लीनिंग पे ज़्यादा फोकस करना भी चाहिए, क्योंकि अगर वो एक बार ख़राब हो जाती है तो फिर बहुत मोटे ही खर्चे होते हैं, छोटे <laughs> छोटी छोटी चीज़ों में काम नहीं बनता है। तो इतना मुझे पता था क्योंकि जब क्लीनिंग मैंने बाहर से करवा के देखी या स्पेशल घर पे देखी और थोड़ा सा मैंने यूट्यूब पर भी सर्च किया तो मुझे खुद ही पता चल गया था कि रीज़न यही हो रहा है। कि दो से तीन दिन पहले मेरे मन में आ रहा था कि मुझे फ्रिज की क्लीनिंग करनी है, टाइम निकाल के थोड़ा सा मैनेज करूँगी, पर अचानक से ही फिर देखा आज की इसमें से अंदर पानी गिर रहा है तो फिर आज ही मुझे कंपलसरी हो गया कि अब मुझे करना ही होगा, ताकि कोई बड़ी समस्या हो जाए, कोई और चीज़ अंदर इसके ब्लॉक हो जाए, उससे बेटर है कि मैं आज इसकी क्लीनिंग कर डालूँ। तो यहाँ पर देखिए वो तो टैंक तो मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया, जो थोड़ा बहुत कोने वोने में रह गया था तो जो लोहे के ब्रश होते हैं उससे भी साफ़ कर दिया। अब बारी आई पीछे जो ये ओपन एरिया रहता है इसको पूरा अच्छे से क्लीन करना, क्योंकि यहाँ पर छोटे छोटे से जाले बन जाते हैं और डस्ट तो बहुत ही ज़्यादा हो गई थी। तो ये सारी चीज़ मैंने यहाँ पर क्लीन कर दी थी। और क्लीन करते करते मैं हर्षिता को हर एक चीज़ के बारे में बारीकी से समझाती हूँ, क्योंकि जितना मुझे आया है, बाकी आने वाले टाइम में बच्चे खुद से इन चीज़ों के लिए मैनेज करेंगे कि नहीं करेंगे वो अलग बात है। बहुत सी बार तो मैं भी अवॉइड कर देती हूँ, मैं किसी से सर्विस ले लेती हूँ, पर जब मुझे यूँ दिखता है कि नहीं अब इमरजेंसी इमरजेंसी है और अब मुझे खुद ही करना पड़ेगा इस काम को, तो मैं वहाँ पे रिस्क नहीं लेती हूँ। कोशिश करती हूँ कि ये काम फिर मैं खुद ही कर लूँ, क्योंकि जिसके बारे में मैं जानती हूँ तो वो काम करना खुद भी सही रहता है और साथ साथ में खुद को भी तसल्ली होती है कि देखो मुझे ये काम आता है, मैं कर सकती हूँ। और अगर आप मेरी वीडियो देख के मोटिवेट हो तो आप भी घर से कर सकते हैं, बस थोड़ा सा समय निकालना पड़ता है, बाकी काम तो हो ही जाता है। तो बस ये वाला काम तो मेरा फिनिश हो गया कि टैंक पूरा क्लीन होके लग गया। अब बारी आई जितना भी प्रोडक्ट हम ये फ्रिज को खाली किए थे उन सबको धुलने की। मैं वो सारी चीज़ें धुल रही थी, जितनी भी इसकी ट्रे वगैरह थी सारी मैंने धोकर हर्षिता को बोला था कि तुम अंदर से क्लीन कर दो, तो उसने फ्रिज अंदर से क्लीन किया। और बस अब दोनों माँ बेटी मिलकर लग गए हैं फ्रिज को रीअरेंज करने में। तो जब मैं सारी चीज़ें लगा रही थी तो मेरी बेटी का मन कर रहा था कि नहीं अब अरेंजमेंट तो सारी मैं ही करूँगी। तो यहाँ पर बस जितनी भी रैक निकले थे वो सारे रैक लगाने थे, तो ये लग गए हैं, हर्षिता ने ही लगा दिए थे। और अब थोड़ा थोड़ा सामान फिर इसके बाद मैं थोड़ा थोड़ा सामान सेट कर रही थी, साफ़ कर रही थी, पोंछ पोंछ के रख रही थी साइड में बैठ के। और अचानक से फिर मुझे लगा कि अभी हमने क्लीनिंग किया है और ये थोड़ी से बड़ा ही पार्ट था देखना कि फ्रिज सही है कि नहीं है। तो सामान रखते रखते मैंने बीच में बोला कि तुम सामान ज़्यादा अरेंज मत करो अभी, अभी पहले इसको चेक करके देखते हैं कि ये ढंग से अब ऑन भी हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि मैंने इस इस तरीके से deep cleaning पहली बार करी थी इस वाले फ्रिज की। पहले जो मेरा छोटा फ्रिज था उसमें अक्सर कर लेती थी। तो फिर मैंने देखा कि हाँ लाइट वाइट फर्स्ट क्लास जल गई है, तो 20 मिनट इसको रेस्ट के लिए छोड़ दिया था और फिर उसके बाद पूरा सामान अरेंज कर लिया था।